breaking news, Asaduddin Owaisi पर लोकसभा में UP के हापुड़ में हुए हमले का जिक्र करते हुए ओवैसी ने Z Category की सुरक्षा लेने से साफ इनकार कर दिया। मेरठ से दिल्ली लौटते वक्त ओवैसी की गाड़ी पर एक रोज पहले छिजारसी टोल प्लाजा पर दो हमलावरों ने फायरिंग की थी, जिसके बाद गृह गृह मंत्रालय में उन्हें Z Category की सुरक्षा देने का फैसला लिया, जिसे ओवैसी ने ठुकरा दिया। इस मामले में गृह मंत्री अमित शाह सात फरवरी को संसद में जवाब देंगे। आनंद तिवारी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आनंद, और क्या पता चल रहा है?
और जी किशोर, इस फायरिंग की घटना के बाद आज संसद में बोलते हुए Asaduddin Owaisi ने आज जेड श्रेणी की सुरक्षा लेने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा है कि मुझे मौत से डर नहीं लगता है, मुझे एक कैटेगरी का शहरी बनाइए ताकि आपकी और मेरी जिंदगी एक समान हो। जबकि भारत सरकार ने तुरंत, केंद्र सरकार ने तुरंत इस मामले पर कार्रवाई करते हुए पहले ओवैसी की सुरक्षा की समीक्षा की और उन्हें तत्काल प्रभाव से सीआरपीएफ की जेड श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की है। अब इस पूरे मामले को लेकर देश के गृह मंत्री संसद में अपना जवाब भी देंगे।
एमआईएम के अध्यक्ष Asaduddin Owaisi पर हुए हमले के बाद उन्हें Z Category की सुरक्षा दी गई। एक रोज पहले UP के हापुड़ में छिजारसी टोल प्लाजा पर ओवैसी की कार पर फायरिंग हुई थी, जिसके बाद गृह मंत्रालय ने उन्हें Z Category की सुरक्षा देने का फैसला लिया। ओवैसी की कार पर उस वक्त हमला हुआ था जब वो मेरठ से चुनावी सभा खत्म करने के बाद दिल्ली लौट रहे थे। जैसे ही उनकी कार छिजारसी टोल प्लाजा पर पहुंची, पहले से घात लगाए दो हमलावरों ने उनकी कार पर फायरिंग शुरू कर दी। घटना का जो सीसीटीवी वीडियो सामने आया, उसमें लाल और सफेद रंग की जैकेट पहने दो बदमाश पिस्तौल से ओवैसी की कार पर गोलियां दागते दिखाई दिए।
लगा होगा कि कोई खतरा है, जिस तरह की घटना कल हुई, वो सांसद भी हैं, तो उसके बाद अगर सरकार का निर्णय है तो इनपुट के आधार पर होगा।
इस घटना के बाद पुलिस ने सीसीटीवी वीडियो के आधार पर सचिन और शुभम नाम के दोनों हमलावरों को गिरफ्तार कर लिया। बाद में कोर्ट ने दोनों को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया। पुलिस ने दावा किया कि दोनों आरोपियों ने उन्हें बताया कि वो ओवैसी और उनकी पार्टी के नेताओं के दिए बयानों से नाराज थे।
सांसद जी के जो एक धर्म विशेष के प्रति जो उनका <clears throat> भाषण इत्यादि देने की शैली है, उससे आहत थे।
पुलिस ने आरोपियों के पास से वारदात में इस्तेमाल किए गए हथियार भी बरामद कर लिए। साथ ही पुलिस इस घटना के हर पहलू को खंगाल रही है और यह पता लगाने की कोशिश में है कि कहीं इस वारदात के पीछे कोई और वजह तो नहीं। वहीं इस घटना के बाद UP का चुनावी पारा और गर्मा गया और शिवसेना ने ओवैसी के काफिले पर हुए हमले के बहाने उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े कर दिए।
बहुत ही निंदनीय है और दिखाता है किस तरीके से जो लॉ एंड ऑर्डर है उत्तर प्रदेश में बिल्कुल चरमरा गया है।
बीजेपी ने भी ओवैसी पर हुए हमले की निंदा की और आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की।
ऐसी ताकतों को जो हिंसा में यकीन रखते हैं उन पर बहुत कठोरता से कार्रवाई होनी चाहिए। लोकतंत्र में हिंसा का कोई स्थान नहीं हो सकता।
जबकि हैदराबाद में इस घटना के विरोध में एआईएमआईएम के कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया और हमले में शामिल लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की। तो वहीं लोकसभा में Asaduddin Owaisi ने केंद्र सरकार की Z Category की सुरक्षा लेने से साफ इनकार कर दिया।
जिसे गृह मंत्रालय ने उन पर हुए हमले के बाद मुहैया कराने का फैसला लिया था। कार पर हुई फायरिंग के बाद ओवैसी ने लोकसभा की कार्यवाही में हिस्सा लिया और इस दौरान उन्होंने घटना का ज़िक्र करते हुए Z Category की सुरक्षा को ठुकरा दिया।
Z Category Security नहीं चाहिए मुझे, मैं हरगिज नहीं चाहिए मुझे, मैं घुटन के साथ जिंदा नहीं रह सकता इस दुनिया में।
ओवैसी पर हुए हमले की समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी निंदा की और यूपी सरकार से हमले के पीछे का सच सामने लाने की अपील की।
बहुत मैं निंदा करता हूँ और दुखद है कि लोकतंत्र में हिंसा की कोई जगह नहीं होनी चाहिए।
इस मामले में 7 फरवरी को गृह मंत्री अमित शाह संसद में जवाब देंगे। सौभाग्य की बात यह कि Asaduddin Owaisi ने साल उन्नीस सौ चौरानवे में राजनीति की शुरुआत की थी, तब से लेकर आज तक वो दो बार विधायक और चार बार सांसद चुने गए, लेकिन इस दौरान उन्होंने कभी भी कोई सुरक्षा नहीं ली। यूपी के हापुड़ में उन पर हुए हमले के बाद गृह मंत्रालय ने उन्हें Z Category की सुरक्षा दी, जिसे ओवैसी ने लेने से इनकार कर दिया।